hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज जो वीडियो लेकर आई हूँ, मैं होम फर्निशिंग के अकॉर्डिंग लेकर आई हूँ। अपने drawing room को हर कोई चाहता है कि सुंदर बनाए, उसे कुछ अट्रैक्टिव लुक बनाए, भले ही वहाँ पे कोई भी एक्सपेंसिव चीज़ ना हो, लेकिन summer season में हर कोई ये सोचता है कि हमारे घर में जब कोई आकर बैठे तो उसे थोड़ी सी आराम मिले, आरामदायक हवा मिले, ठंडी मिले, क्योंकि बाहर इतना तेज सूरज है और घर इतना आरामदायक होता है गर्मियों में। उस समय मतलब हम कोशिश करते हैं कि कोई भी सोफे पे ना बैठे, जो ज़मीन पे बैठ के आराम मिलता है वही चीज़ें आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। देखिए, घर को जब हम सजाते हैं तो हमारे माइंड में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जिसमें मेन रोल होता है जो आपका कारपेट होता है, रग्स होते हैं या कालीन होता है और natural plants. और सोफे को यदि आप सजा रहे हैं तो सोफे के जो मेन कुशन होते हैं उनसे आपकी सोफे की लुक बनती है। तो इन सब चीज़ों को जब हम इकट्ठा करते हैं तो एक पॉजिटिव वाइब्स बनती है और इन्हीं सब चीज़ों से आपका घर सुंदर बनता है। तो मैं यहाँ पे आपसे कहना चाहती हूँ, घर को सजाने के लिए देखिए प्यार की, की ज़रूरत होती है। घर कभी भी ये नहीं कहता कि मुझे महंगे महंगे सामानों से सजाओ। जहाँ पे प्यार होता है वहाँ पे आप बिल्कुल सिंपल सा एक खाट भी डाल देंगे तो इंसान वहाँ पे बैठता है। तो ये तो हमारा drawing room है जहाँ पे हमारे सपने होते हैं और हर किसी का सपना होता है कि उसका घर बहुत ज़्यादा सुंदर दिखाई दे। तो बस आज यही सब बातें आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
ठंडा है, खुश रहिए, चाहे कुछ भी हो जाए आपको हमेशा खुश रहना है। तो आज जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो अपने घर की फर्निशिंग को लेकर स्टार्ट कर रही हूँ कि भाई मेरा मन तो हमेशा ये करता है कि कुछ कुछ नए नए आइडिया मैं हमेशा लेकर आती रहूँ और अपने घर को कैसे मुझे डेकोरेट करना है। मैं ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ों को कभी नहीं परचेज करती हूँ, ये बात आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। भाई हर किसी का एक बजट होता है, हर कोई अपने बजट के अकॉर्डिंग ही घर के सामान खरीदता है। सब फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों के साथ हमेशा बात शेयर करी है कि मैं हमेशा वही चीज़ परचेस करती हूँ जो मेरे बजट में हो और घर में रखी हुई चीज़ों को मैं ज़्यादा यूज़ करना पसंद करती हूँ। उनको बेड के अंदर भर के रखना ये मेरी हैबिट नहीं है। चीज़ खराब हो गई तब आप जाके दोबारा से परचेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरे पास एक कुल्टेड जयपुरी रजाई थी जो मेरे घर में बिल्कुल भी यूज़ नहीं होती थी, क्योंकि इसका जो ये कपड़ा था ये कॉटन नहीं था और मैं घर में सबसे ज़्यादा कॉटन यूज़ करती हूँ। तो अब इस कपड़े को रखे हुए मैं बेड में नहीं छोड़ सकती तो
जो ये कवर मैंने बनाया जयपुरी रजाई का तो इसमें जो ये फिर लगी हुई है, ये इतनी वॉशेबल है, धोने के बाद भी इसकी सिलवटें ख़त्म नहीं होती हैं। और ये कुल्टेड कवर इसलिए कह रही हूँ, जब दो लेयर बीच में आ जाती हैं मतलब एक लेयर है, फिर दूसरी फोम की लेयर है और तीसरी लेयर आपकी कपड़े की होती है, जब आप उस पर सिलाई से कोई भी डिज़ाइन बना देते हैं तो आप उसे कुल्टेड कवर बोल सकते हैं। और जब मैंने लाइट शेड का ये सोफे पे इस तरीके से कवर यूज़ किया तो फिर मुझे अब सोफ़े के जो कुशन है उनका ध्यान रखना था। हमेशा मतलब कलर को आप हमेशा माइंड में रखिए, जब लाइट शेड का आपने सोफ़े का पूरा बैक बना दिया है, पूरा कवर कर दिया है तो अब इसको आपको डार्क शेड ही देना है कुशन कवर से डेकोरेशन के अकॉर्डिंग। तो जो ग्रे कलर के कुशन थे वो मुझे इस समय अच्छे नहीं लगे। और जो दूसरे क्वेश्चन मैं कवर लेके आई हूँ, ये हैंड वॉशेबल हैं और हाथ से बने हुए हैं। ये जो मोती दिखाई दे रहे हैं, ये चार खानों का एक डिज़ाइन खींचा हुआ है और चारों खानों को आपको एक सुई के धागे से एक ही जगह लेकर आना है। और ये ऑनलाइन भी मिलते हैं, ये दो पीस के सेट में हैं। तो दो पीस मेरे पास इस डिज़ाइन के हैं, दो पीस थोड़े से सर्किल शेप में हैं। ये स्क्वायर शेप में है, वो सर्किल में है। तो इस तरीके से मैंने जो ग्रे कलर के कुशन थे वो मैंने वहाँ से हटा दिए। जब भी आप अपने घर को डेकोरेट करें तो देखिए थोड़ा सा आपको ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा कलर कॉम्बिनेशन का। जब आप अपने घर में हर चीज़ का इस तरीके से ध्यान रखेंगे तो आपका घर बिल्कुल सिंपल सा घर भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है। और घर में आप हमेशा ऐसी चीज़ों का यूज़ करें जो हफ़्ते में, महीने में जब भी धोएँ तो आप घर पर धो सकें। क्योंकि कभी कभी हम कुछ चीज़ों को एक्सपेंसिव चीज़ें होती हैं, उन्हें ख़रीद लेते हैं, लेकिन वो ड्राई क्लीन वाली चीज़ें होती हैं। जब हमारे मन में हमेशा को ये आती है, निराशा वाला भाव हो जाता है कि काश हम हैंड वॉशेबल वाली कोई चीज़ ले लेते। अपने घर को डेकोरेट करने के लिए दूसरा जो मेन रोल होता है वो प्लांट्स का है। मैं यहाँ पे बिल्कुल ये नहीं कहूँगी कि आप महँगे महँगे गुलाब लेकर आएँ, फूल लेकर आएँ बाहर से और उनसे अपने ड्राइंग रूम को सजाएँ। फ्रेंड्स, summer season में हमेशा आपके छत पर सदाबहार हमेशा मिलता है। और मैं यहाँ पे बिल्कुल ये नहीं कहूँगी कि महँगे महँगे जो रोज़ बाहर मार्केट में आते हैं, आप उनसे अपने घर को डेकोरेट कीजिए। नहीं, जो आपके घर में नॉर्मल फुलवाड़ी है, उसमें काफ़ी सारी वैरायटी है, उनसे आप अपने घर को natural plants से, नेचुरल फूलों से सजाएँ। और कुशन के कवर देखिए, मेरे पास अभी मैंने आपको जो कुशन दिखाए थे, दूसरे कुशन ये हैं। ये सनील का फैब्रिक है और बहुत ही प्यारा फैब्रिक है, इतना सॉफ्टनेस है इसमें और जो ग्रे कलर होता है वो हमेशा अट्रैक्टिव लगता है। लाइट शेड में जैसे कि ये वाइट शेड इसका बेस है तो इसके साथ मैंने ग्रे कलर का कॉम्बिनेशन बिठाया है। ग्रे कलर बहुत ही अट्रैक्टिव लुक देता है।
और ये पूरी एक थीम सी बन जाती है, जैसे कि आपके drawing room की वाइट दीवारें हैं, वहाँ पे आप उसके वाइट दीवारों के साथ बिल्कुल डार्क शेड की लाइट यूज़ कर दीजिए, जैसे कि ब्लू कलर की मैंने लाइट को यूज़ किया है। यदि आपने किसी भी सीटिंग वाली जगह पे वा, वाइट कलर का बेस बनाया तो वहाँ पे डार्क शेड के कुशन को यूज़ कर दीजिए। और हमारे घर में कुछ ना कुछ एस्थेटिक चीज़ें ज़रूर मिलती हैं। कोई भी चीज़ हो आप उसको अच्छे तरीके से डेकोर कीजिए। जैसे मेरे घर में अभी मैं आपको दिखाती हूँ, नटराज जी की एक मूर्ति है, तो ये मैं पूजा रूम में नहीं रखती हूँ, एज ए डेकोरेशन रूम में ही इसको यूज़ करती हूँ। तो देखिए प्राचीन चीज़ों का भी एक अपना लुक होता है। और बात है natural plants की, नेचुरल प्लांट तो गर्मियों के सीज़न में इतना coolness देती हैं। और ये जो अभी मैं आपके सामने कारपेट बिछा रही हूँ, ये मेरे घर के एंट्रेंस एरिया के पास मैं हमेशा कोशिश करती हूँ थोड़ी सी वहाँ पे ग्रीनरी बनी रहे। और प्लांट्स जितना भी मतलब गर्मियों के सीज़न में दिखाई देते हैं, उनसे उनसे अपनी आँखों को ऐसा लगता है कितनी ठंडक सी फील हो रही है। और बात है यहाँ पे कर्टेन्स की भी करती हूँ। कर्टेन्स है, water fountain है या रग्स है, ग्रीन वाला जो ये रग है मतलब कारपेट है, इनसे भी आपके घर को एक coolness मिलती है। तो मैंने अपने घर के एंट्रेंस एरिया पे ये water fountain use कर रखा है। जब ये पानी की आवाज़ आती है तो दिल को बहुत ही सुकून मिलता है। और natural plant से तो आपके घर में थोड़ा सा temperature भी डाउन रहता है। और जहाँ पर आपको लगे कि इस एरिए से धूप ज़्यादा आती है तो वहाँ पे ज़्यादातर आपको ब्लैक आउट वाले कर्टेन्स को ही यूज़ करना चाहिए, जो आपके घर में सूरज की रोशनी को बिल्कुल रोक सकें, क्योंकि घर के अंदर जितना सूरज की रोशनी आती है उससे आपका घर गर्मियों में और भी ज़्यादा temperature हाई ले लेता है और वहाँ पे बैठकर आपको गर्मी लगती है। यदि आप थोड़ा सा curtain को हैवी वाले कर्टेन्स यूज़ करते हैं तो आपके घर में सूरज की रोशनी कम आती है और वहाँ का temperature थोड़ा सा लो हो जाता है। तो आपको कुछ बातों का यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि प्लांट्स को रखना, water का यूज़ करना या water fountain का यूज़ करना, डार्क शेड के कर्टेन्स को यूज़ करना और लाइट शेड के साथ हमेशा डार्क शेड के चीज़ों को यूज़ करना। इन सब चीज़ों से भी आपके drawing room का जो temperature होता है वो थोड़ा सा नीचे आता है और इससे आपके घर का drawing room का गर्मियों में temperature कम होने की वजह से वहाँ पे coolness ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज मैंने आपके साथ जो बातें करी हैं शेयर, वो अपने घर को आप कैसे सुंदर बना सकते हैं, जो आपके घर के कुशन कवर हैं वो अपने घर को आप कैसे एक न्यू लुक में क्रिएट कर सकते हैं, फर्निश कर सकते हैं। कभी-कभी चीज़ों को हम अपने drawing room में टांगा करते हैं तो उन चीज़ों को यहाँ पे टांगने से बेस्ट है आप उन चीज़ों को किसी चीज़ के ऊपर रख दीजिए। रखना भी एक बेस्ट ऑप्शन होता है अपने drawing room को coolness देने के लिए।
और आप लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं या अभी स्टार्टिंग से देखी है तो आपको पूरे घर में कोई भी एक्सपेंसिव सामान नज़र नहीं आएगा। देखिए, बिल्कुल एक नॉर्मल मिडिल क्लास का जो ड्राइंग रूम होता है वही सब चीज़ें हैं यहाँ पे, उन्हीं से मैंने अपने घर के ड्राइंग रूम को सजा रखा है। और फ्रेंड्स देखिए, drawing रूम तो बिल्कुल साफ़ हो चुका है। अब मैं अपने बच्चों के स्टडी रूम को साफ़ करने के लिए आ गई हूँ। तो हफ्ते में एक बार तो मैं अपने बच्चों के स्टडी रूम की भी बेडशीट चेंज करती हूँ। और जो हमारा गेस्ट रूम है, ये गेस्ट रूम मैंने अब से दो दिन पहले भी आपको एक वीडियो में दिखाया था। तो जब भी आप यहाँ पे बेडशीट का चुनाव करें तो समर के अकॉर्डिंग ही चुनाव करें, क्योंकि जितना आप समर में लाइट शेड की बेडशीट को यूज़ करेंगे, कॉटन की बेडशीट को यूज़ करेंगे, उतना ही आप अपने बेडरूम को अच्छा लुक दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब करते हैं वीडियो के लास्ट की बातें। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि अभी तक आपने मुझे कमेंट नहीं किया तो प्यारा प्यारा कमेंट ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि जब आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे एक मीठा सा मोटिवेशन मिलता है। मीठा सा इसलिए कह रही हूँ, देखिए सभी लोग बस गुड हाई बोलते हैं, तो आपका गुड हाई भी मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल।